हाय दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अलग अलग जीएसटी रेट एक ही बिल में टैली में कैसे बना सकते हैं। एक ही बिल में अगर आपके दो प्रोडक्ट्स हैं या तीन प्रोडक्ट्स हैं या उससे ज़्यादा प्रोडक्ट्स हैं और उनके जीएसटी रेट अलग अलग हैं, तो आप वो ही एक इनवॉइस में या एक ही बिल में कैसे कर सकते हैं टैली में, ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Tally School. Learn Tally online easily at Tally School. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मैंने एक एंट्री पहले से ही बना के रखी है या बिल पहले से ही बनाया हुआ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आप ये मैंने लेजर्स खोले हुए हैं और ये मेरा सेल्स बिल है जो कि आप देख सकते हैं। इसमें मोबाइल और कंप्यूटर दोनों ही मैंने सेलिंग किया हुआ है और दोनों पे इनपुट जीएसटी लगा हुआ है। एक है इनपुट सीजीएसटी और एक है इनपुट एसजीएसटी। अब इनपुट इसलिए है क्योंकि अगर आप कुछ भी सेलिंग करते हैं तो आपको जीएसटी टैक्स लेना पड़ेगा सामने वाले से और इसलिए अंदर आएगा आपके बिजनेस में, और इसी वजह से इनपुट जीएसटी। अब मैं आपको दिखाता हूँ टैक्स कैसे कैलकुलेट हो गया है। इसमें आप ऑल्टर प्लस ए दबाएंगे तो आपको ये टैक्स एनालिसिस करके मेनू दिखेगा और इसमें अगर आप ऑल्टर प्लस एफ वन दबाएंगे तो आपको डिटेल में दिखेगा। अब आप इसमें देख सकते हैं मोबाइल में six percent G S T लगा है, सी जी एस टी और एस जी एस टी, यानी कि टोटल ट्वेल्व परसेंट, और कंप्यूटर में नाइन परसेंट सेंट्रल टैक्स और नाइन परसेंट स्टेट टैक्स यानी कि eighteen percent C G S T, और दोनों का टोटल होके आता है twenty nine thousand seven hundred. अगर हम बाहर जाएं वापस तो आपको दिखेगा यहाँ पे आधा आधा बढ़ चुका है, twenty nine thousand seven hundred का आधा जो है फोर्टीन थाउजेंड एट फिफ्टी और fourteen thousand eight fifty C G S T और एस जी एस टी। तो ये कैसे टैली में हम करेंगे, तो चलिए दोस्तों मैं आपको सिखाता हूँ कैसे करते हैं। अब हालांकि ये मैंने एंट्री कर दी है, मैं आपके सामने ये कंपनी डिलीट करूँगा और कंपनी नई बनाऊंगा और उसमें सब लेजर्स नए बनाऊंगा और पूरी एंट्री नए से करूंगा। चलिए दोस्तों कंपनी डिलीट कर देते हैं। ऑल्टर प्लस एफ थ्री दबा के आप ऑल्टर में जाएं और सिलेक्ट कीजिए टैली स्कूल। ये खुल गया ऑल्टर मेनू। अब आप यहाँ पे ऑल्टर प्लस डी दबा दीजिए तो ये कंपनी डिलीट हो जाएगी और एंटर दबा दीजिए। एक और बार आपको पूछेगा, एंटर दबा दीजिए। तो मैंने दोस्तों कंपनी डिलीट कर दी है, अब मैं नई कंपनी बनाऊंगा। अब आप देख सकते हैं कि अगर आपको टैली आता हो तो आप कितनी जल्दी कंपनी बना सकते हैं। उसमें बीस तीस सेकंड से ज़्यादा नहीं लगता। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ कि आप कंपनी टैली में कैसे फास्ट बना सकते हैं। और अगर आपको पूरी डिटेल में जानकारी चाहिए कि टैली में कंपनी कैसे बना सकते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। मैंने उस पर भी पूरा वीडियो और पोस्ट बनाया है जो कि मैंने धीरे धीरे समझाया है उसमें, लेकिन यहाँ पे मैं इतनी तेज़ी से बनाऊँगा कि आपको पता चले कि अगर टैली आता हो सच में तो आप कितना फास्ट काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं कंपनी बनाता हूँ TallySchool नाम की। क्रिएट कंपनी पे क्लिक करके अब TallySchool enter, यहाँ पे गुजरात आपका जो स्टेट है और पिन कोड डाल दीजिए आपका जो भी है, फ़ोन नंबर मोबाइल नंबर डालना हो तो डाल दीजिए। ये मेरा ईमेल है, वेबसाइट। अब हम सिक्योरिटी कुछ नहीं रखना चाहते, ठीक है, ये सब डिफ़ॉल्ट है। तो दोस्तों इतनी ही देर लगती है कंपनी बनाने में अगर आपको आता हो तो, और अगर आप सीख रहे हैं तो आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है। अब हम TallySchool company में आ गए हैं। सबसे पहले हमें ये करना है कि हमें जीएसटी एनेबल करना है। तो हम जाएंगे फीचर्स में, जो कि एफ इलेवन उसका शॉर्टकट है। हम फीचर्स में जाएंगे, उसमें जाएंगे स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन में, और उसमें जाएंगे जीएसटी में। जीएसटी में मैंने इस पे भी एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है कि आप जीएसटी को कैसे एनेबल कर सकते हैं और कैसे यूज़ कर सकते हैं टैली में। तो यहाँ पे भी मैं फास्ट जाऊँगा आगे, और अगर आपको ये पूरा देखना है कि कैसे एनेबल कर सकते हैं तो उसके लिए भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। गुजरात रेगुलर। अब इसमें मैं ऐसे ही कोई भी दे देता हूँ, ठीक है, पहली जुलाई, set alter G S T rate details. इसमें हम यहाँ पे अभी नो रखेंगे, ठीक है। नो रखने का कारण ये है कि हमको अलग अलग जीएसटी रेट एनेबल करने हैं, तो इसी वजह से हम स्टॉक आइटम में या जो हमारा स्टॉक है जैसे कि कंप्यूटर और मोबाइल, वहाँ पे जीएसटी रेट एनेबल करेंगे और सेल्स लेजर्स में जीएसटी रेट एनेबल करेंगे। तो ठीक है, ये हमारा हो गया। और कंट्रोल प्लस ए दबा के मैंने ये सेव कर दिया है, जो कि और एक शॉर्टकट है। अब हम वापस गेटवे ऑफ टैली पे आ गए हैं। तो अब शुरू होता है पूरा अलग अलग जीएसटी रेट एक ही बिल में कैसे बनाने का पूरा प्रोसेस। तो हम पहले बनाएंगे स्टॉक आइटम्स, जो कि है हमारे कंप्यूटर और मोबाइल। तो चलिए चलते हैं इन्वेंटरी इन्फो में गेटवे ऑफ टैली से, वहाँ में आपको मिलेगा स्टॉक आइटम्स। अब यहाँ पे स्टॉक आइटम्स में जाएं, यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करें अंडर सिंगल स्टॉक आइटम। अब यहाँ पे मैं पहले बना रहा हूँ मोबाइल, Under primary. अब यहाँ पे यूनिट्स हमको बनाने पड़ेंगे जो कि गिनती है मोबाइल की। अब हम ऐसे बोलते हैं मोबाइल, दो मोबाइल, तीन मोबाइल, चार मोबाइल, ऐसा तो नहीं बोलते चार किलो मोबाइल, पाँच किलो मोबाइल। हालांकि अगर चाइना के मोबाइल हो तो ऐसा बोला जा सकता है, लेकिन हम ऐसे ही बोलते हैं दो तीन मोबाइल। तो हम यूनिट बनाएंगे मेजर के मेजरमेंट के लिए। तो ऑल्टर प्लस सी दबाइए आप तो ये मेनू खुलेगा यूनिट क्रिएशन। अब इसमें हम डाल देंगे नंबर, या फिर आप एन ओ करके भी लिख सकते हैं, और एंटर दबा के एक्सेप्ट कीजिए। तो ये नंबर हो गया। इसका मतलब ये है कि कितने मोबाइल है, तो उसकी गिनती हम नंबर में करते हैं, इसी वजह से नंबर। अब जीएसटी एप्लीकेबल है या नहीं, तो एप्लीकेबल है। अब यहाँ पे आपको सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स में वाई प्रेस करके एंटर दबाना है। वाई यस के लिए शॉर्ट है, तो वाई प्रेस करके एंटर दबाइए। अब यहाँ पे आपको जीएसटी डिटेल्स डालनी पड़ेगी, जो कि बहुत ज़रूरी है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे जो आप रेट डालोगे वो ही आपके बिल में कैलकुलेट होके ऑटोमेटिक आएगा। तो डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से, जैसे कि मैं यहाँ पे मोबाइल ही डाल देता हूँ, या फिर आप स्मार्टफोन भी लिख सकते हैं। आप अपने हिसाब से अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए कुछ भी डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। अब एच एस एन कोड आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। मैं ऐसे ही वन टू थ्री फोर डाल देता हूँ। आप अपने प्रोडक्ट के हिसाब से अपना एच एस एन कोड डाल दीजिए। और अगर आप सर्विसेज सेल कर रहे हैं तो आपको S S C services accounting code डालना पड़ेगा। इधर हम गुड्स सेल कर रहे हैं क्योंकि मोबाइल गुड्स हैं। अब कैलकुलेशन टाइप पे आप ऑन वैल्यू सिलेक्ट कीजिए। अभी के लिए ऑन आइटम रेट एक कॉम्प्लेक्स एक कॉम्प्लेक्स फीचर है जो मैं बाद में कभी फिर समझाऊंगा। तो ऑन वैल्यू। अब टैक्सेबिलिटी, टैक्सेबल क्योंकि हमारा गुड्स टैक्सेबल है। अब इसमें इंटीग्रेटेड टैक्स में आप जैसे ही ट्वेल्व परसेंट डालेंगे तो automatic six percent central tax, six percent state tax Tally ले लेगा, और सेस हमारा ज़ीरो परसेंट है। अगर आपका सेस है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो अब एंटर दबाइए। अब वो सारा डेटा हमारा सेव हो गया है। अब सप्लाई टाइप में ये गुड्स है, टाइप ऑफ सप्लाई में तो गुड्स सिलेक्ट कीजिए। रेट ऑफ ड्यूटी यहाँ पे कुछ नहीं डालना है। क्वांटिटी हम यहाँ पे ओपनिंग क्वांटिटी डालेंगे क्योंकि हमारे पास कुछ है नहीं, क्योंकि हमने अभी ही नई कंपनी बनाई है। और अगर बिना क्वांटिटी डाले हम सेल करेंगे तो हमारा स्टॉक माइनस में आ जाएगा। तो इसी वजह से हम ओपनिंग बैलेंस डाल देंगे। चलिए डालते हैं दस, और रेट डाल देते हैं दस हज़ार पर मोबाइल पर नंबर यहाँ पे आ जाएगा। तो टोटल एक लाख का हो चुका है ये। अब चलिए एंटर दबा के सेव करते हैं। तो ये था स्टॉक आइटम क्रिएशन मोबाइल का जीएसटी के साथ। अब आपको ये सीखने में और मुझे ये दिखाने में देर लगती है, लेकिन अगर मैं खुद बनाऊं तो इसमें ज़्यादा देर नहीं लगती। चलिए मैं आपके सामने ही दूसरा स्टॉक आइटम कंप्यूटर बना लेता हूं। तो देखिए आप, मैं बिना समझाए पूरा बना देता हूं एक ही मिनट में।
अब इसमें डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कंप्यूटर, एच एस एन। चलिए एक और नया कोड डाल देते हैं, आप अपने हिसाब से एच एस एन सेलेक्ट कर लीजिए। इसमें हम टैक्सेबल लेंगे, इसमें हम एटीन परसेंट लेंगे, नौ परसेंट गुड्स, और ओपनिंग क्वांटिटी चलिए दस ले लेते हैं और बीस हज़ार। तो ऐसे ही दो लाख हो गया है। तो हमने स्टॉक आइटम्स दोनों बना ली है। अब हम बनाएंगे टैक्स लेजर्स, जो कि जीएसटी कैलकुलेट करने के लिए यूज़ होंगे। जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था कि टैक्स लेजर्स जो है इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी, वैसे ही हमको दो और बनानी पड़ेंगे, आउटपुट सीजीएसटी और output output S G S T purchases के लिए। तो हम चलिए बनाते हैं टैक्स लेजर्स। हम गेटवे ऑफ टैली पे आ गए हैं एस्केप दबा के। अब हम बनाएंगे जीएसटी के टैक्स लेजर्स। हम जाएंगे अकाउंट्स इन्फो में, उसमें हम सिलेक्ट करेंगे लेजर्स, उसमें हम सिंगल लेजर के अंडर क्रिएट पे सिलेक्ट करेंगे तो लेजर क्रिएशन स्क्रीन ओपन होगी। अब हम पहले बनाएंगे input G S C G S T, तो ये इनपुट सी जी एस टी नाम मैंने लिख दिया है। अब वो आएगा अंडर में टैक्सेस एंड ड्यूटीज़ या ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस पे, जो ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस सेलेक्ट कर लिया है। अब आप जैसे ही वो सिलेक्ट करेंगे तो आपको एक और मेनू दिखेगा, लिस्ट ऑफ ड्यूटीज़ और टैक्स, जो कि जीएसटी हमें सिलेक्ट करना है। उसमें हम सेंट्रल टैक्स सिलेक्ट करेंगे क्योंकि ये सीजीएसटी है, तो सेंट्रल टैक्स आप सिलेक्ट कर लीजिए। अब इसमें हम यहाँ पे परसेंटेज को ज़ीरो रहने देंगे क्योंकि हमने परसेंटेज पहले से ही ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया है स्टॉक आइटम बनाते टाइम। तो हम जब भी वो स्टॉक आइटम बिल में एंटर करेंगे या एंट्री में एंटर करेंगे तो परसेंटेज ऑटोमेटिकली यहाँ से वो वो स्टॉक आइटम का ले लेगा, क्योंकि यहाँ पे हमने ज़ीरो एंटर किया हुआ है। इसी वजह से आपको हर बार नया लेजर नहीं बनाना पड़ेगा जीएसटी के लिए। आप स्टॉक आइटम में ही अपना परसेंटेज जीएसटी का डाल दीजिए और जब भी आप वो स्टॉक आइटम एंटर करेंगे तो परसेंटेज ऑटोमेटिकली टैली उसका ले लेगा। तो इसी वजह से हम यहाँ पे ज़ीरो परसेंटेज रहने देंगे। अब ज़ीरो रहने दीजिए। अब आप राउंडिंग मेथड अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं या not applicable भी कर सकते हैं। Not applicable. अब यहाँ पे हमको कुछ और एंटर नहीं करना है तो एंटर दबा के आप सेव कर दीजिए। आपको पूछेगा एक्सेप्ट येस और नो, तो आप एंटर दबाएं। तो ये मैंने बनाया इनपुट सीजीएसटी का लेजर। अब ऐसे ही आपको और तीन लेजर बनाने हैं जो कि है input S G S T, output C G S T और आउटपुट S G S T. Input वाले लेजर सेल्स के लिए हम यूज़ करेंगे और आउटपुट वाले लेजर परचेजेस के लिए। तो मैं आपके सामने ही अभी बना रहा हूँ इनपुट और आउटपुट के जो बाकी के तीन लेजर्स हैं, और आप देखिए कि अगर आपको टैली आता है तो आप कितनी फास्ट बना सकते हैं। मैं बिना बोले बनाऊंगा आपके सामने ही, तो आप देखिए।
Input S G S T, duties and taxes, G S T, state tax zero, ठीक है। अब output C G S T, duties and taxes, G S T, central not applicable zero, output S G S T, G S T, state no zero. अब आप देख सकते हैं मैंने तीन लेजर कितनी जल्दी बना लिए टैली में टैक्सेस के लिए। तो यहाँ पे हम वापस एक बार रिकैप कर लेते हैं कि हमने यहाँ तक कितना टैली में बना लिया है। हमने दो स्टॉक आइटम्स बना लिए, कंप्यूटर और मोबाइल के, और उसमें जीएसटी का रेट भी डाल दिया है। और हमने चार टैक्सेशन जीएसटी के लेजर बना दिए हैं, मतलब जीएसटी टैक्सेशन लेजर्स, जो हमारे लिए टैक्स ऑटोमेटिकली जीएस टैली में कैलकुलेट करेंगे। अब हमें बनाने हैं सेल्स के लेजर्स और उसके बाद हमें बनाने हैं डेटर्स और सन्ड्री क्रेडिटर्स के लेजर्स। तो अब हम बनाएंगे जीएसटी के सेल्स के लेजर्स और जीएसटी के परचेजेस के लेजर्स, क्योंकि हमको प्रॉफिट एंड लॉस में और जीएसटी के रिटर्न में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा कि हमारे ट्वेल्व परसेंट सेल्स कितने हैं, हमारे एटीन परसेंट सेल्स कितने हैं, और उसी तरह हमारे ट्वेल्व परसेंट परचेजेस कितने हैं और एटीन परसेंट परचेजेस कितने हैं। हालांकि ये रिटर्न के लिए तो ज़रूरी है ही और हमारे खुद के बिजनेस के लिए भी ज़रूरी है, क्योंकि हमको पता चलना चाहिए हमारे कितने सेल्स कौन से परसेंटेज पे आ रहे हैं, और अगर वो ऑटोमेटिकली टैली में हो जाता हो तो उसमें कोई बुराई नहीं है। तो चलिए हम बनाते हैं सेल्स लेजर। मैं आपको दिखाता हूँ कि सेल्स लेजर कैसे बनाते हैं। अब हम लेजर में ही है क्रिएशन में, तो हम यहाँ से ही चालू कर देंगे। अगर आप नहीं हैं तो आप गेटवे ऑफ टैली पे जाके ए दबाएँ, फिर एल दबाएँ, फिर सी दबाएँ, तो आप डायरेक्टली इधर आ जाएंगे जहाँ मैं हूँ। वो A plus L plus C एक साथ ना दबाएं, एक दबाने के बाद एल दबाएं और फिर सी दबाएं, तो आप यहाँ पे आ जाएंगे। वो शॉर्टकट था टैली का। तो हम यहाँ पे सेल्स एट ट्वेल्व परसेंट वाला पहले लेजर बनाएंगे, तो ट्वेल्व परसेंट आप लिख देंगे ताकि आपको पता चले कि ये ट्वेल्व परसेंट है। अब आप इसमें आएंगे तो यहाँ पे सेल्स अकाउंट सिलेक्ट करना है, तो आप टाइप कीजिए सेल्स और ऑटोमेटिकली यहाँ पे इस ग्रुप में आ जाएगा सेल्स अकाउंट। तो आप सेल्स अकाउंट सिलेक्ट कीजिए। अब इन्वेंटरी वैल्यूज और अफेक्टेड पे येस रहने दीजिए क्योंकि हम स्टॉक आइटम्स डालेंगे और वो हमारे इन्वेंटरी है। Yes, G S T applicable applicable है तो एप्लीकेबल सिलेक्ट कीजिए। अब सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल में वाई दबा के एंटर प्रेस कीजिए। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप वापस वही कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कि सेल्स एट ट्वेल्व परसेंट, ये आप ब्लैंक रहने दे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये हमारा सेल्स का लेजर है, तो H S N S S C कुछ नहीं आएगा इसमें। अब नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में ये एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन है इधर और आपको ये ध्यान से सिलेक्ट करना पड़ेगा।
हम इस एग्जाम्पल में हमारा जो हमारे गुड्स हैं या प्रोडक्ट्स हैं वो स्टेट के अंदर सेलिंग कर रहे हैं, तो इसी वजह से हमारे सी जी एस टी और एस जी एस टी लग रहा है। अगर आप स्टेट के बाहर सेलिंग करते हैं तो आपको आई जी एस टी लगता है, लेकिन इस एग्जाम्पल के लिए हम स्टेट के अंदर सेलिंग कर रहे हैं, इसीलिए सेल्स टैक्सेबल आएगा। अगर आप आउट ऑफ स्टेट सेल्स कर रहे हैं तो आपको inter state sales taxable select करना पड़ेगा, और अगर एग्जेम्प्ट है तो एग्जेम्प्ट, निल रेटेड है तो निल रेटेड, और अगर आप कंज्यूमर्स को बेच रहे हैं तो डायरेक्ट कंज्यूमर टैक्सेबल या एग्जेम्प्ट जो भी है। तो इस एग्जाम्पल में हम सेल्स टैक्सेबल सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे वही रेट आप डालेंगे जो रेट के आप गुड्स सेल कर रहे हैं, तो इसी वजह से हम यहाँ पे वापस ट्वेल्व परसेंट इंटीग्रेटेड डालेंगे तो सिक्स परसेंट सेंट्रल और स्टेट ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो ये परसेंटेज डालने का इधर रीज़न वो है कि आपके सारे ट्वेल्व परसेंट वाले सेल्स इस लेजर में रिफ्लेक्ट करेंगे। तो हम एंटर दबा के सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे सर्विसेज नहीं लेना है आपको, टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स लेना है क्योंकि हम गुड्स सेल कर रहे हैं। तो गुड्स सिलेक्ट कीजिए, बैंक डिटेल यहाँ पे कुछ नहीं आएगी, और एंटर दबा के एक्सेप्ट में आए तब सेव कर दीजिए। तो ये हमने बना लिया इन ये हमने बना लिया सेल्स ट्वेल्व परसेंट वाला लेजर। अब इसी तरह से आपको बनाना है सेल्स एटीन परसेंट वाला लेजर, परचेजेस का ट्वेल्व परसेंट और एटीन परसेंट वाला लेजर। तो मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ कि अगर आपको टैली आता है तो आप कितनी फास्ट एंट्री पास कर सकते हैं या कितना फास्ट टैली में काम कर सकते हैं। मैं तीन लेजर आपके सामने अभी इधर ही बनाऊंगा, तो देखिए आप sales eighteen percent, sales accounts yes applicable, yes, sales taxable eighteen percent. अब यहाँ पे हम गुड्स सिलेक्ट करेंगे, ये हमने बना लिया। अब परचेजेस का ट्वेल्व परसेंट। अब परचेजेस और सेल्स में डिफरेंस इतना ही है कि आपको यहाँ पे अंडर में परचेज अकाउंट्स सिलेक्ट करना होगा। तो ये आ गया purchase accounts, yes applicable, yes. अब यहाँ पे नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में, सॉरी मैं थोड़ा जल्दी जा रहा हूँ, परचेज टैक्सेबल जो कि आखिरी ऑप्शन है, यहाँ पे आपको वापस ट्वेल्व परसेंट सेलेक्ट करना है, सिक्स सिक्स। तो आप देख सकते हैं, और यहाँ पे गुड्स आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही इजी है अगर आपको पता हो कि कहाँ क्या इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है और कैसे ऑप्शंस सिलेक्ट करने हैं, जो कि मैंने आपको डिटेल में समझाया ही है। तो आप एंटर दबा के सेव कीजिए। ये था परचेज ट्वेल्व परसेंट। अब हम बनाएंगे purchase eighteen percent. Purchase accounts yes applicable, यहाँ पे यस, यहाँ पे परचेज टैक्सेबल, यहाँ पे एटीन परसेंट क्योंकि हमारा एटीन परसेंट वाला लेजर। ये है गुड्स, और सिलेक्ट करके सेव। तो हमने चार लेजर भी बना लिए हैं।
अब हमें दो और लेजर बनाने पड़ेंगे, उन लोगों के लिए जिनको हम अपने गुड्स बेच रहे हैं और उन लोगों के लिए जिनसे हम अपने गुड्स परचेस कर रहे हैं, यानी कि सन्ड्री डेटर और सन्ड्री क्रेडिटर। अब वो बनाना आवश्यक है क्योंकि उसके बिना आप एंट्री कैसे करोगे। तो हम बनाएंगे सन्ड्री डेटर का लेजर और सन्ड्री क्रेडिटर का लेजर। तो मैं आपको दिखाऊंगा अभी कि आप वो दोनों लेजर्स भी कैसे बना सकते हैं। तो वो दोनों लेजर्स भी यहीं से बन सकते हैं, लेकिन अगर आप बाहर निकल गए हो, गेटवे ऑफ टैली पे हो, तो वापस A plus L plus C एक साथ ना दबाएं, अलग अलग एक बार एक के बाद एक दबाएं तो आप इधर वापस आ जाएंगे। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक बार वो कैसे करते हैं। तो मैं आपके सामने आ गया हूँ गेटवे ऑफ टैली पे। अब मैं दिखाता हूँ ए एल सी अगर आप दबाएं तो ए एल सी आप वहीं पे आ गए जहाँ पहले थे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि सन्ड्री डेटर का लेजर। अब सन्ड्री डेटर में हमने नाम रोहन रखा है मैंने, तो मैं रोहन डाल देता हूँ। रोहन, आप अपने कोई भी नाम रख सकते हैं सन्ड्री डेटर के लिए। अब सन्ड्री डेटर सिलेक्ट कीजिए यहाँ पे लिस्ट में से, maintain bill by bill no रखिए, इन्वेंट्री वैल्यूज और अफेक्टेड पे यस रखिए। अब रोहन इंडिया पिन कोड आप डाल सकते हैं, जैसे मैंने ये डाल दिया है। बैंक डिटेल अगर आपको प्रोवाइड करनी है तो आप कर सकते हैं, अगर आपको नहीं करनी है तो नहीं कर सकते। इस एग्जाम्पल के लिए मैं रहने देता हूँ। अब पैन नंबर आप डाल सकते हैं अगर आपके पास है तो। G S T detail, set alter G S T detail. अब ये ऑप्शन यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसका असर डायरेक्ट हमारे बिल पे पड़ेगा। तो वाई दबा के एंटर दबाएं। अब ये है रजिस्ट्रेशन टाइप्स। जीएसटी में चार तरह के सेलर्स हैं या परचेजर्स हैं या डीलर हैं, आप जो भी कहिए। एक रेगुलर है, एक कंपोजिशन है और एक अनरजिस्टर्ड है जिसने कभी रजिस्टर किया ही नहीं, और एक कंज्यूमर है जो कि एंड कंज्यूमर है जो लास्ट में आपके गुड्स लेता है। अगर आप अभी नीचे शॉप में जाके कुछ खरीद रहे हैं तो उस पर अगर जीएसटी लगता है तो आप वो कंज्यूमर है, आप वो कैटेगरी में आएंगे। अगर हम उन लोगों को बेच रहे हैं तो आप कंज्यूमर सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे रेगुलर करेंगे सिलेक्ट। अब जीएसटी का टिन नंबर डालना पड़ेगा, जीएस टिन जिसे कहते हैं, जो कि हमारे सन्ड्री डेटर का है। तो मैं यहाँ पे ऐसे ही डाल देता हूँ twenty four B B B B B one two three four A one Z five. आप यहाँ पे आपके बायर का जो टिन नंबर है जीएसटी का वो यहाँ पे एंटर कीजिए।
अब पार्टी टाइप not applicable रहने दीजिए। अगर आपको ऑप्शंस देखने हैं तो यहाँ पे डॉट दबाएं तो आपको सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे। डिम्ड एक्सपोर्ट नहीं है हमारा, गवर्नमेंट एंटिटी भी नहीं है हमारी पार्टी, और एस ई जेड भी नहीं है। अगर वो तीनों में से कोई है तो आप यहाँ पे वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम not applicable रहने देंगे। और is a e commerce operator, अब ये हम नो रहने देंगे क्योंकि हमारा जो बायर है वो ई कॉमर्स ऑपरेटर नहीं है। ई कॉमर्स ऑपरेटर यानी कि वो वेबसाइट्स जिनके ऊपर वो सभी बाकी और लोगों को भी बेचने के लिए परमिशन दे रहे हैं। इसका मतलब ये कि अगर कोई ई कॉमर्स की वेबसाइट है और अगर कोई भी उस पर जाके अपने गुड्स सेल कर सकता है तो वो एक ई कॉमर्स ऑपरेटर है, जैसे कि अमेजोन, फ्लिपकार्ट और कई सारी वेबसाइट्स हैं। तो हम नो रहने देंगे और मैंने एंटर दबा दिया है। अब मैंने ये पूरा लेजर बना दिया है। अब हम एंटर दबा के सेव कर लेंगे। तो ये था मेरा सन्ड्री डेटर्स का लेजर। अब वैसे ही हम सन्ड्री क्रेडिटर का लेजर बनाएंगे और उसका नाम रहेगा अमित इस एग्जाम्पल के लिए। तो अब आप देखिए कि मैं सन्ड्री क्रेडिटर का लेजर कैसे जल्दी बना लेता हूँ। और इस लेजर में डिफरेंस सिर्फ उतना ही रहेगा कि सन्ड्री डेटर की जगह हम सन्ड्री क्रेडिटर का ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, बाकी पूरा ledger creation process same to same sundry debtor जैसा ही रहेगा। तो चलिए सन्ड्री क्रेडिटर, सॉरी यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ अमित और सन्ड्री क्रेडिटर, नो यस। अब यहाँ पे आप पिन कोड डाल सकते हैं, बैंक डिटेल नहीं देनी है हमको, G S T detail yes, regular है। अब इसमें आप ओके, अगर आप गलत या गलती से गलत जीएसटी नंबर डालेंगे तो यहाँ पे आपको वार्निंग आ जाएगी, जो कि मैंने अभी डाला गलती से, तो इसलिए मुझे वार्निंग आ गई। वापस मैंने गलत डाला है, ठीक है, one two three four one seven, अब सही हो गया है। तो अगर आप कुछ भी गलती करेंगे टैली में तो ninety to ninety five percent chances है कि आपको वार्निंग मिलेगी, जैसे कि मुझे मिली not applicable, और यहाँ पे ई कॉमर्स ऑपरेटर में हम नो सिलेक्ट कर लेंगे। अब जैसे अब देखिए मैंने जल्दी से दूसरा लेजर भी बना लिया, हालांकि थोड़ी गलती हुई मेरे से जीएसटी नंबर डालने में, और वो आपसे भी हो सकती है। तो ये मैं एडिट करके आपको नहीं दिखाऊंगा कि मेरे से गलती हुई, मैं आपको पूरा वीडियो दिखाऊंगा कि मेरे से गलती हुई और मैंने कैसे तुरंत ही सुधारी और टैली ने कैसे मुझे वार्निंग दी। तो अब हम बाहर आ जाएंगे एस्केप दबा के, तो हमने सारे लेजर्स और स्टॉक आइटम्स बना लिए हैं एंट्री करने के लिए। अब ये बनाना ज़रूरी था बिल क्रिएट करने में। बिल बनाने में देर नहीं लगती, बिल बनाने में आधा मिनट भी नहीं लगता। लेकिन अगर आपने लेजर्स और स्टॉक आइटम्स और उसमें जीएसटी का कॉन्फ़िगरेशन बराबर नहीं किया है तो आपका बिल बराबर नहीं बनेगा और फिर आप ढूंढते रह जाओगे कि मैंने गलती कहाँ की। तो इसी वजह से हमको पहले सारे लेजर्स, स्टॉक आइटम्स और उसमें जीएसटी का कॉन्फ़िगरेशन बराबर से करना है ताकि बिल बनाने में हमें कोई तकलीफ़ ना हो। तो चलिए हम बिल बनाते हैं जो कि परचेज और सेल्स की एंट्री है। तो हम सेल्स एंट्री करेंगे पहले, तो उसके लिए हम जाएंगे अकाउंटिंग वाउचर्स में, जो कि यहाँ पे ट्रांजैक्शंस के नीचे है गेटवे ऑफ टैली में। तो सिलेक्ट कीजिए अकाउंटिंग वाउचर्स। अब इसमें अगर आप सेल्स पे नहीं हैं, मैं यहाँ पे पहले से ही सेल्स वाउचर में हूँ, तो अगर आप सेल्स पे नहीं हैं तो आप एफ एट दबा के सेल्स पे आ सकते हैं। तो चलिए मैं जर्नल में जाता हूँ, ये है जर्नल। अगर आप सेल्स में नहीं हैं, जो कि मैं अभी नहीं हूँ, तो एफ एट दबाए और सेल्स में आ जाए। अब सबसे पहली बात यह है, यहाँ पे आपको डेट जुलाई के बाद की सिलेक्ट करनी पड़ेगी क्योंकि उसके बाद ही जीएसटी आया था। तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ first October, ठीक, first August, sorry first August. तो फर्स्ट अगस्त डेट सिलेक्ट कर लिया मैंने। अब यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा रोहन, जो कि हमारा सन्ड्री डेटर है जिसको हम गुड्स बेच रहे हैं। अब ये जब दिखे ये येलो मेनू, तो ये आपको यहाँ पे सारी बायर की डिटेल एंटर करनी पड़ेगी, यानी कि आपके सन्ड्री डेटर की डिटेल्स एंटर करनी पड़ेगी। तो हम एंटर करेंगे यहाँ पे बायर की डिटेल। अगर आपके पास सारी बायर की डिटेल हो तो आप यहाँ पे डिस्पैच डिटेल, ऑर्डर डिटेल सब एंटर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम इस एग्जांपल के लिए रहने देते हैं। तो कंट्रोल प्लस ए दबाएं और सेव कीजिए। अब हम यहाँ पे इन यहाँ पे हम डालेंगे स्टॉक आइटम्स जो कि हमने सबसे पहले इस वीडियो के सबसे शुरुआत में बनाई थी। तो चलिए डालते हैं मोबाइल। अगर आप मोबाइल टाइप करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक दिख जाएंगे मोबाइल, और यहाँ पे दिखेंगे आपको टेन नंबर, यानी कि दस मोबाइल है हमारे पास, जो कि हमने ओपनिंग बैलेंस में मोबाइल का स्टॉक आइटम क्रिएट करते समय अंदर डाले थे। तो मोबाइल, अब डिस्क्रिप्शन आपको एंटर करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको नहीं करना है तो आप नहीं कर सकते, आपको चलेगा, इसमें कोई कंपल्जन नहीं है और ये कोई इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है, ये आप अपने हिसाब से डिस्क्रिप्शन एंटर कर सकते हैं। क्वांटिटी हम पाँच सिलेक्ट करते हैं। अब रेट हमने टेन थाउजेंड का डाला था तो हम इधर ट्वेल्व थाउजेंड डाल देते हैं, थोड़े से प्रॉफिट पे बेचेंगे।
Number sixty thousand automatically Tally ने कैलकुलेट कर लिया है सिक्सटी थाउजेंड। अब आप जब उसके बाद एंटर दबाएंगे तो आपको ये मेनू दिखेगा। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे हमारा सेल्स का लेजर जो कि हमने बनाया है सेल्स। अब हमको पता है कि mobile twelve percent G S T वाला है, तो हम सेल्स यहाँ पे टाइप करेंगे और मेनू में से ट्वेल्व परसेंट से वाला हम मेनू सिलेक्ट कर लेंगे। तो सेल्स ट्वेल्व परसेंट और एंटर दबाएं तो ये हमने मोबाइल का स्टॉक आइटम यहाँ पे डाल दिया है। अब हम डालेंगे कंप्यूटर का वैसे ही, तो आप कंप्यूटर टाइप कीजिए और आपको लिस्ट में से कंप्यूटर मिल जाएगा। वापस डिस्क्रिप्शन अगर आप कुछ डालना चाहते हैं तो ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे कंप्यूटर डाल देता हूँ डिस्क्रिप्शन में और एंटर कीजिए तो आपको दिखेगा यहाँ पे एक और कंप्यूटर लिख के आ गया है जो कि ये डिस्क्रिप्शन है। आप अपने अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। वापस क्वांटिटी पाँच ही रखूँगा मैं और रेट हमने ट्वेंटी थाउजेंड का ओपनिंग बैलेंस लिया था, तो इसका मतलब ये है कि हमको ट्वेंटी थाउजेंड में कंप्यूटर पड़ा तो हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में बेचेंगे, पच्चीस हज़ार में बेचेंगे, तो टोटल आ गया one lakh twenty five thousand. अब यहाँ पे आप एंटर दबाएंगे तो आपको वही सेम मेनू दिखेगा। यहाँ पे आपको वापस सेल्स टाइप करना है और एटीन परसेंट वाला इस बार लेजर सिलेक्ट करना है क्योंकि हम कंप्यूटर एटीन परसेंट G S T पे बेच रहे हैं। तो एंटर कीजिए और वापस एंटर दबाएं तो आपको ये दोनों मोबाइल और कंप्यूटर का हमने स्टॉक आइटम बिल में डाल दिया। अब हम जीएसटी डालेंगे जो कि ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा हमारा। तो एंटर दबाएं, वापस एंटर दबाएं, वापस एंटर दबाएं। जब आप ये लाइन के बाद आ जाए, इस टोटल के नीचे आ जाए, तब आपको सिलेक्ट करना है इनपुट जीएसटी के लेजर्स। तो हम टाइप करेंगे इन, तो आपको मिल जाएंगे इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी। तो अब हम यहाँ पे इनपुट सीजीएसटी पहले एंटर करेंगे और आप देख सकते हैं कि जीएसटी ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो चुका है और वो फोर्टीन थाउजेंड एट फिफ्टी आ चुका है। अब हम वापस एंटर दबा के इनपुट एसजीएसटी सिलेक्ट करेंगे, वापस इनपुट एसजीएसटी भी कैलकुलेट होके आ चुका है। अब हम देखेंगे ऑल्टर प्लस ए दबा के कि आप क्या देख सकते हैं जीएसटी के डिटेल। तो ऑल्टर प्लस ए दबा के आप ऑल्टर प्लस एफ वन दबाइए तो आपको वो मिल जाएगा पूरा जीएसटी का कैलकुलेशन और कैसे कैलकुलेट किया और कैसे अमाउंट पूरा आया। तो आप देख सकते हैं टोटल छः परसेंट और नौ परसेंट का जीएसटी के डिटेल। अब हम एस्केप दबा के बाहर जाएंगे। इसको हम कहते हैं टैक्स एनालिसिस जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। बाहर जाएंगे। अब आप एंटर दबाएं और एक और बार एंटर दबाएं, यहाँ पे आएगा Tally का ऑप्शन। तो आप यहाँ पे चेक कर लें टोटल बराबर है। और नरेशन अगर आपको कुछ एंटर करना है नरेशन एंट्री के बारे में तो आप कर सकते हैं, अगर नहीं करना है तो रहने दीजिए। एक्सेप्ट कर दीजिए और एंटर दबा दीजिए। तो ये हमने बनाया सेल्स बिल। अगर आप इस सेल्स बिल को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं या प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन है, एक्सपोर्ट और प्रिंट। तो आप उसी सेल्स बिल को वापस लेजर में जाके एक्सपोर्ट या प्रिंट कर सकते हैं। चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। आप एस्केप दबाएं और गेटवे ऑफ टैली में आ जाए। अब वापस हमको जाना है लेजर्स में, हमको डिस्प्ले करना है लेजर्स, तो उसके लिए शॉर्टकट है डी ए एल। डी के बाद एल, ए के बाद एल, तो डी ए एल। तो हम लेजर्स में आ गए, लिस्ट ऑफ लेजर्स में। अब यहाँ पे हम देखेंगे रोहन का लेजर। रोहन में आ गए लेजर में। अब एंटर दबाएं तो आप वहीं पे आ जाएंगे जो कि हमने पूरी एंट्री की थी। अब यहाँ पे आके आप यहाँ पे आके आप प्रिंट भी कर सकते हैं और एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो अभी मैं प्रिंट या एक्सपोर्ट नहीं करूँगा, लेकिन आपको अगर प्रिंट और एक्सपोर्ट करना है तो आप यहाँ पे दोनों कर सकते हैं। आप प्रिंट पी डी एफ में भी कर सकते हैं और कोई भी प्रिंटर में कर सकते हैं, और एक्सपोर्ट भी पी डी एफ में कर सकते हैं और एक्सेल में कर सकते हैं। तो ये थी हमारी सेल्स की एंट्री। अब हम बनाएंगे परचेजेस की एंट्री। तो चलिए चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर्स में, गेटवे ऑफ टैली से। अब हम सेल्स में हैं और हमें जाना है परचेज में। उसके लिए शॉर्टकट है एफ नाइन। तो आप एफ नाइन प्रेस कर सकते हैं या यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैंने क्लिक करके भी आपको दिखा दिया। अब डेट आपको पहले ही ध्यान रखना है कि डेट जुलाई के बाद की हो, तो अगस्त हमने ले लिया। इधर इनवॉइस नंबर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, जैसे one one two three four five, date, invoice date, party account. अब इसमें हम अमित सिलेक्ट करेंगे क्योंकि वो हमारा सन्ड्री क्रेडिटर है, सन्ड्री क्रेडिटर। अब आप इसमें वापस डिटेल डाल सकते हैं सन्ड्री क्रेडिटर की कोई भी। अब यहाँ पे हम इस एग्जाम्पल के लिए कोई डिटेल नहीं डालेंगे, तो हम प्रेस कर देंगे कंट्रोल प्लस ए। वापस वही सेम चीज़ हमको करनी है जो हमने की थी सेल्स लेजर बनाते टाइम। सेम टू सेम हमको मोबाइल का रेट डालना है और कंप्यूटर का रेट डालना है और ऑटोमेटिकली सब कैलकुलेट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। कंप्यूटर पहले हम इस बार ले लेते हैं और डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं, इस बार पाँच क्वांटिटी ले रहे हैं, बीस हज़ार में एक लाख। और सेल्स का लेजर कंप्यूटर सॉरी अब हम इसमें परचेज का लेजर डालेंगे। तो देखिए अगर आप गलती कर भी रहे हैं तो टैली में आपको तुरंत ही पता चल जाएगा। तो परचेजेस का लेजर इस बार हम डालेंगे एटीन परसेंट क्योंकि हमारा कंप्यूटर है।
वापस मोबाइल सेलेक्ट करेंगे हम, पाँच पाँच नंबर और दस हज़ार का मोबाइल। अब वैसे ही हम परचेज का लेजर ट्वेल्व परसेंट सिलेक्ट करेंगे इस बार मोबाइल के लिए। तो ये हमने परचेज लेजर्स डाल दिए हैं, स्टॉक आइटम्स भी डाल दिए हैं परचेज के बिल में। अब आप एंटर दबाएं और जैसे ही इस टोटल के नीचे आपका ये लाइन आए तो आपको सी जी एस टी के लेजर सिलेक्ट करना है। तो आउटपुट सी जी एस टी और आउटपुट एस जी एस टी हम सिलेक्ट करेंगे लेजर्स। तो आउटपुट सी जी एस टी जैसे ही आप दबाएंगे आपका टैक्स ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा और आउटपुट एस जी एस टी। तो ये हमने बना लिया है पूरा बिल और आपको एक्सपोर्ट या प्रिंट करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है सेल्स लेजर में जाके, वैसे ही आप परचेज लेजर में जाके एक्सपोर्ट या प्रिंट कर सकते हैं। तो ये हमने पूरा बिल बना दिया है। अब एंटर दबाएंगे, एंटर दबाएंगे, यहाँ पे टोटल चेक कर लेंगे एक बार, फिर एंटर दबा के नरेशन देखेंगे। नरेशन में कुछ लिखना हो तो लिख सकते हैं या फिर एंटर दबा के सेव कर देंगे। तो दोस्तों ये था परचेज बिल अलग अलग जीएसटी रेट वाले प्रोडक्ट के साथ, यानी कि multiple GST rate invoice हमने बना लिए हैं। सेल्स बिल भी मैंने आपको दिखा दिया जो कि मल्टीपल जीएसटी रेट वाला था, और परचेज भी मैंने आपको दिखा दिया जो कि मल्टीपल जीएसटी रेट वाला था। अब इसमें आपके चाहे दो प्रोडक्ट हो या फिर दस प्रोडक्ट हो या फिर बीस प्रोडक्ट एक ही बिल में हो और सबके अलग अलग जीएसटी के रेट हो, लेकिन आप इसमें एक ही बिल में टैली में ऐसे बना सकते हैं। आपकी एक और सुविधा के लिए आप एक और चीज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप मोबाइल के बाजू में रेट लिख सकते हैं नाम में। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको रेट भी ऐड नहीं, रेट भी याद नहीं रखने पड़ेंगे। तो आप इन्वेंटरी इन्फो में जाएंगे, हम स्टॉक आइटम में जाएंगे और ऑल्टर में जाएंगे, सिंगल स्टॉक आइटम के नीचे ऑल्टर में जाएंगे। अब हम मोबाइल सेलेक्ट करेंगे या कंप्यूटर, आपको जो भी करना है। अब यहाँ पे मोबाइल के नाम के बाजू में हम यहाँ पे मोबाइल ट्वेल्व परसेंट लिख देंगे, सॉरी ट्वेल्व परसेंटेज। तो हमको याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ट्वेल्व परसेंट कहाँ पे लगता है, मोबाइल पे लगता है, कंप्यूटर पे लगता है। ये तो मैंने दो ही प्रोडक्ट्स टैली में डाल के रखे हैं, इसीलिए मुझे याद रहता है। अगर पंद्रह बीस प्रोडक्ट हो तो याद रखना मुश्किल है। तो इसी वजह से हम नाम के बाजू में परसेंटेज अगर लिख दें तो इससे हमें याद रखने की ज़रूरत नहीं है। और ट्वेल्व परसेंट जैसे ही हमको दिखे तो हम सेल्स का भी वही ट्वेल्व परसेंट का लेजर ले सकते हैं या परचेज का भी वही ट्वेल्व परसेंट का लेजर सेलेक्ट कर लेंगे। तो अगर आपको ऐसे नाम रखना है तो आपको अच्छा रहेगा और आप नाम रख सकते हैं। तो कंट्रोल प्लस ए दबा दिया मैंने, आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है नाम। उसी तरह से आप कंप्यूटर में भी कर सकते हैं। हालांकि मैं अभी ये करूँगा नहीं क्योंकि ये वीडियो पहले से ही बहुत लंबा हो चुका है। ये वीडियो लंबा ही रहेगा और इसका कारण ये है कि ये एक्सप्लेन करने में थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लगता है। एक बार आपको पता चल जाए तो आप जल्दी ही लेजर्स बना सकते हैं, जो कि मैंने आपको दिखाई दिया है कि अगर आपको टैली आता हो तो आप कितनी स्पीड में टैली पे काम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मल्टीपल जीएसटी रेट वाले इनवॉइस टैली में कैसे बना सकते हैं उसका तरीका, और इससे आसान तरीका मुझे नहीं पता। अगर आपको पता है तो आप नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। आपको अगर इस वीडियो में कुछ भी अच्छा सीखने को मिला है तो आप प्लीज़ TallySchool को सब्सक्राइब कीजिए या नीचे कमेंट कीजिए। आपको कोई क्वेश्चन है, आपको कोई सजेशन है, आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट कीजिए। आप ये वीडियो अगर TallySchool की वेबसाइट पे देख रहे हैं तो आप TallySchool में नीचे जाके कमेंट कीजिए, मैं जवाब देता ही हूँ हर एक कमेंट का। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप यूट्यूब पे भी नीचे कमेंट कीजिए, मैं यूट्यूब पे भी जवाब देता ही हूँ। तो ये था video multiple GST rate एक ही इनवॉइस में बनाते कैसे हैं टैली का। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। तो मैं आपको अगली बार मिलूँगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।